निर्भया के मुझिमों को फासी फीर दूसरी बार टल गए जाने कितने बार टल लेगी अभी मैंने टिवीट सुना हमारे सीम साब कर रहे हैं कि निर्भया के मुझिमों को जल्दी फासी होने चाहिए लेकि मैं उनसे ये भी कहना चाहती हूं कि एक बार अपना जेल मेनुवल जहांक के तो देखे कि उन्होंने 2016 में क्या बनाया है जितने दुख फासी टलने पे नहीं हुए उतना दुख यह हुआ कि 7 साल बाद कोट में मुझे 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 का उकिल चैलेंज कर रहा है कि फासी अंतकाल तक नहीं होने तो मैं आप लोगों से सरकार से ये कोट सुन ले डिली सरकार सुन ले केंडर सरकार सुन ले कुछ ने का के गया है कि फासी अनंतकाल के लिए टल गई तो कही न कहीं सरकार हमें साथ साल पहले हमारे बच्ची के साथ क्राइम हुआता है बार बार हमारे को उन मुझीरवों को सामने सरकार जुका रही है ये कोट जुका रहा अज लंबे समय तक आठी आपने इंतजार किया और आपकी उमीद थी मैं सुबे दस बज़े से कोट में आके बैठी हूँ अगर यहीं पोस्पोनी करना था तो इतना पूरे दिन बैठाने की क्या जरूरत थी आप फैसला देते हम घर जाते लेकिन नहीं पूरे टाइम हमने इंतजार किया हमें भी उमीद होती है कि नहीं हमें इसाफ मिलेगा लेकिन सबसे दुख की बात है कि एक मुझिरिम का वोखिल हमें चैलेंज करके गया कि यह फांसी कभी नहीं हो सकती आपको नहीं लगता कि कानूनी लूप फोल्स हैं जो कानूनी कम्या है उसका फायदा पूरी तरीके से जो दोसी हैं वो उठा रहे हैं बिल्कुल उठा रहे हैं या उनको सरकार और कोट मौका दे रहे हैं कि उठा हो क्योंकि वो देश के पुरुस हैं वो बच्ची का कोई हक नहीं था दुनिया में जीने का, इन्होंने कराइम किया, लेकिन इनका हक है कि ये बार बार फांसी के डेट को पोस्पोन करवा रहे हैं, अब मेरे को चैलेंज करके गया कि फांसी नहीं हो जाते। मैं लड़ूंगी, सरकार को उनको फांसी देना होगा, और नहीं तो पूरे समाज को सुप्रीम कोट से लेकर लोवर को सिलेंडर करना होगा, कि हमने फांसी की सजा लोगों को गुम्रा करने के लिए दिया था, सांत करने के लिए दिया था. अब हो सक्के सरकार का मन बदल गया हो कि उनको नहीं फासिल देंगी, आप ये भी कह रही थी कि बोट के लिए सरकार इस तरीके की करती है, कि हाँ पहसला होगा, लेकिन वो नहीं पाया. देखिए, हमेशा से सरकार वोट के करना चाहती है, नहीं करना चाहती है, मैं इसमें बात करना नहीं चाहती हूँ. लेकिन मैं आज यहीं सरकार से, अपने कोट से, नया बेवस्था से, केंजिर सरकार से यहीं कहना चाहती हूँ, कि आज इस कानून बेवस्था के कमी के होजासे, आज एक मुझरिम का उखिल मुझे कोट में चैलेंज करके गया है, कि अनंत काल तक फासी नहीं होगी, तो कही नहीं न कहीं, वो जो चाहते थे मुझरिम, वो हो गया, तो इस पे अब कोट विचार करें, सुप्रीम कोट विचार करें, कि सुप्रीम कोट ने उनकी रिवीव खारिज करी, उनकी केवरी पटीशन खारिज करी, तो आखिर वोजा क्या है, कि उसने मुझे चाइलेंज किया कि फासी नहीं हो सकते पिछली दो बातों तारीख भी मिली थी 22 जनवरी पर तो कोई तारीख भी नहीं मिली है क्योंकि जो मुझरिम चाहते थे वह हो गया वो चाहते थे कि ये फासी अनंद काल तक टल जाए ओटल गई कई कोट सरकार सब उनको सपोर्ट कर रहे आज आपको भरोसा है कानून पर अगर कानून में फासी है तो उनको देना पड़ेगा नहीं तो पूरा समिधान को आग लगाना पड़ेगा उनको बात कहिए उसके जो बच्चीों में लगातार क्राइम हो रही है क्या समाज में संदीज जाएगा क्या उनको इंसाब मिल पाइगा और और उनके होसले बढ़ेंगे और कराइम होगा लेकिन इनको कोई फरक नहीं पड़ता यो कि ये बहुत उंची हवेली में बैटे हैं इनको हवा तक नहीं लगती है तो ये कही कहीं मुजिर्मों का सपोर्ट कर रहे हैं